करेंगे करेंगे मॉर्निंग की क्लासेस होंगी दो बजे मैस की क्लासेस होंगी उसके बाद की जो क्लासेस है वो नहीं होगी ठीक है क्योंकि इवनिंग में आप क्या करोगे दिवाली सेलिब्रेट करोगे है ना तो चलें वन्स अगें हैपी दिवाली सभी को तो बच्चो यह जो हम मॉर्निंग में जो क्लास कवर करते हैं आपका यूपी पी एसी आरो ए आरो के लिए क्लासेस चलती हैं ठीक है जिसमें हम जी और जीके के क्वेसंस को कवर कर रहे हैं और आपका यह MCQ फॉर्म में आपको क्वेसंस दिखाई देंगे ठीक है मतलब मल्टिपल चॉइस क्वेसंस में आपको क्वेसंस दिखाई देंगे यही पैटर्ण आपके एक्जाम में भी आपको देखने को मिलेंगे ठीक है टॉप कर लेजे ठीक है और यह आपके 2020 21 एक्जाम के लिए काफी इंपोर्टेंट है मेरी जो टाइमिंग है वो दस बजे की टाइमिंग है ओके तो यह सेड्यूल को एक बार ध्यान में रखिएगा इसके बाद जो आपका क्लास होगा वो दो बजे मैस की होंगे आज इवनिंग की क् करना है सभी को कमेंट में आंसर करना है ठीक है भारत में अपने नियंत्रन को बढ़ाने है तू ब्रिटिस और भारतियों के बीच कई यूद लड़े गया थे प्रन्तु निमलिखित में से एक यूद उसमें सामिल नहीं था तो बताना इसका सही आंसर क्या होगा कौन से यूद थे जो भारतिये और मतलब भारत में अपने नियंत्रन को बढ़ाने है तू ब्रिटिस और भारतियों के बीच नहीं लड़ा गया था तो जल्दी से बताईए सभी को अंसर करना है यहाँ पर जो आपका होगा एंगलो और बांगला जो है ये यूद नहीं लड़ा गया थे अगर हम बात करेंगे कि एंगलो और बांगला यूद नहीं लड़ा गया था आंगल और मराठा यूद जो लड़ा गया था प्रतम आंगल मराठा यूद लड़ा गया था फिर ऐसे लड़ा गया था लेकिन डी जो है यह पर सही आंसर होगा नेक्स्ट वन सुरन मंदिर किस जील के किनारे पर इस्थीत है कि सुरन मंदिर किस जील के किनारे पर अवस्थीत है अंसर बताईए तो यहाँ पर जो correct answer होगा हरी मंदिर स्वर्ण मंदिर जिसे हम साहिब भी कहते हैं यह मंदिर जो है यह अमरीज शरोवर जिल के किनारे स्थीत है और इसकी जो निव है स्वर्ण मंदिर की वो 1588 में गुरू अर्जून देव ने लहोर के एक सूफी संद थे उनका नाम था मिया मीर द्वारा रखवाई थी तो मिया मीर ने निव रखी थी लेकिन किनके द्वार द्वार रखा गया था यह इंपोर्टेंट है गुरू अर्जून देव गुरू अर्जून देव ने 1588 में मिया मीर के द्वारा जो है जो की एक लोहर के एक सूफी संद थे उनके द्वारा इसकी निव जो है वो रखी गई थी ठीक है सीखों के पांचवे गुरू थे यह सीखों के पांचवे गुरू थे पांचवे नंबर के गुरू थे तो यह आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट वन पानीपत के तीसरे यूद में एहमस साअफदाली से किस ने यूद किया था तो यह आपका क्वैसन नंबर थी है बच्चों सभी को आंसर बताना है ठीक है तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा कि पानीपत के तीसरे यूद एहमस साअफदाली और मराठा के बीच में लड़ा गया था तो यह कब लड़ा गया था तो यह 14 जनवरी 1761 में आपका एहमस साफदाली और मराठो के बीच में ये यूद हुआ था मराठा सेना का जो नेत्यूर्थ किये थे मराठा सेना का नेत्यूर्थ वो किये थे सदा सीव राव भाव ठीके तो सदा सीव राव भाव इसका नेत्यूर्थ किये थे और मराठे बूरी तरह से इसमें प्राजित हुई थी तो ये आपको ध्यान में रखना है तो इसलिए कासी राज़ पंडित के सब्दों में ये कहा गया कि पानी पत का तिर्तिय यूद मराठों के लिए परले कारी सिद्ध हुआ तो यूं कह सकते हैं कि मराठा के यहाँ पर प्राजय हुई थी ओके बच्चों चली नेक्स्ट वन निमलिखित में से किस संधी के प्रिनाम सरुप तिर्तिय एंगलो मैसूर यूद समाप्त हो गया था तो किस एक संधी के द्वारा कौन किस एक ट्रीटी के द्वारा जो है वो तीर्थिये एंगलो मेसूर यूद जो है वो श्रमाप्त हो गया था तो सभी को बताना है यहाँ पे correct answer क्या होगा तो यहाँ पे जो आपका correct answer होगा बच्चों यहाँ पे जो आपका correct answer होगा वो है आपका सी रंग पटनम की संधी सी रंग पटनम की संधी जो हुई थी उनके द्वारा यह जो युद्ध है यह शमाप्त हो गया था तो अगर हम बात करेंगे कि तीरती अंगल मैसूर युद्ध जो है यह 1792 में लड़ी गई थी उनके नगरेजों की और से कानवलिस थे अंगरेजों की और से कौन थे बच्चों तो वो आपके कानवलिस थे और अगर हम बात करेंगे कि मैसूर की तरफ से कौन थे तो मैसूर से थे टीपू सुल्तान ठीक है टीपू सुल्तान थे टीपू को अपने राज का लगवग आदा भाग अंगरेजों तथा उनके शांथियों को देना पड़ा था तो यह आपको ध्यान में रखना है तो यह तब तक उसके पूत्र जो अंगरेज के कबजे में रहेंगे वो मतलब टीपू को पैसा चुकाना है तभी उनके जो दो पूत्र थे वो उनको सौपा जाएगा ठीक है तो यह ध्यान में रखना तो बेसिक लिए आपको ध्यान रखना है वो है सी रंग पत्नम की संधी नेक्स्ट वन और किसके बीच में यूद हुआ था अंगरेज और मेसूर के बीच में है ना चले नेक्स्ट वन यह भी पूछ सकता है कि रंग पत्नम की संधी जो है यह किन दो के बीच के लड़ाई का एक परिनाम था तो यह आपको ध्यान रखना आंगरेज और अपना मेस ठीक है तो जल्दी से बताईए कमेंट में अंसर क्या होगा झाल तो यहां पर जो आपका होगा चिलिया वाला ठीक है यह जो हुआ था 1849 में हुआ था बच्चों सी इस था करेक्ट आंसर तो चिलिया वाला यूद 13 जन्वरी 1849 में हुआ था इस यूद में अंग्रेजी सेना का नेतर्त जनरल आफ ने किया तो तो सीख सेना सेर सिंग के नेतर्त में लड़ी गई थी तो चिलिया वाला जो है किनके किनके बीच में हुआ तो विए हुआ इन दोनों के बीच में ये यूद हुआ था तो यह यूद और निर्नित रहा ना तो किसी की जीत हुई ना तो किसी की हार हुई और निर्नित थी और ये यूद के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था ये आपको धियान में रखना है तो इस यूद के समय भारत के गवर्नर कौन थे बच्चों अगर आपको पता है तो जल्दी से इस कांसर बताईए तो वो थे लौड डल होजी ठीक है तो यह आपको याद में रखना है नेक्स्ट वन तो चिलिया वाला यूद वेरी इंपोर्टेंट है हो सकता है यहां से आपको प्रश्ण दिखाए दे तो इसलिए आपको यह याद में रखना है तो यह अंग्रेजी और सीख सेना के बीच में यह युद लड़ा गया था नेक्स्ट वन ब्रिटिस द्वारा प्लासी युद किसके नेत वर्त में लड़ा गया था प्लासी युद यह तो काफी इमपोर्टेंट है प्लासी युद तो I think इसक आंसर आप सभी करोगे मैं उमीद कर सकती हूँ कि मेरे स्टुडेंट इसका अंसर करें तो प्लासी यूद तो सबसे पहली बात है कि यह कब लड़ा गया था बच्चों तो यह आपका 23 जून 1757 में लड़ा गया था और रोवर्ट कलाइफ के नेत्वर्त में अंग्रेजों ने बंगाल के नौप सिराजुदोला को प्राजित किया था तो प्लासी का यूद जो था यह किनके किनके बीच में हुआ था बच्चों तो एक तरफ तो अंग्रेज थे दूसरे तरफ कौन थे सिराजुदोला जो कि बंगाल के नौप थे तो इन दोनों के बीच में यूद हु स्थीत होते हैं और फिर बंगाल के नुवाव जो है वो मिर्जाफर को बनाया जाता है ठीक है तो यह आपको ध्यान में रखना है तो वर्तमान अगर पलासी के बारे में बात करें तो यह पश्री मंगाल में है पश्री मंगाल में है वर्तमान नाम इसका पलासी है ओके और यह यह मैदान जो है पश्री मंगाल राज के नदिया जीले में भागीरती नदी के किनारे स्थीत है तो कहां पर है यह वेस्ट बंगॉल में है नदिया जीले के भागीरती नदी के टट पर यह पलासी नामक अस्थाने जहां पर यह युद हुआ जिसमें सिराजुदोला प्राज क्वेशन है ठीक है तो सभी को अंसर बताना है इसका अंसर क्या होगा है यहां पर जौब करेक्टर अंसर होगा कि आदुनिक भारतिय नवजागरिती का जनक किसे कहा जाता है तो यह आपका राजा राम मोहन राय अगर हम राजा राम मोहन राय के बारे में बात करेंगे तो भारतिय शमाज में जो व्यापत बूराइयां थी बूराईयां ठीक है उनके विरुद इन्होंने ही आंधुलन चिलाये था ठीक है इसलिए इन्हें पुनर्जागरण का भारती पुनर्जागरण का पिता भारती राष्टवाद का पेगंबर अतित और भव którą आधुनिक भारत का पिता प्रतम आधुनिक-प॥ यह युग द गया covered एक राजा राम्मोहनराई को यह चीज आपको धियान में रखना है कि नेक्स्ट वं न्येक्स कि इन्होंने आधुनिकता के वारे मैं बात किया था तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है ये अगर ऐसा कुछ question पूछा जाए कि पुर्णर जागरन से रिलिटर की किसे कहा गया है तो ये आपका राजा राम मोहन राइक correct answer हो जाएगा भारत में पस्मिश सिच्छा और अंग्रेजी भासा शुरू करने की वकालत किस ने की थी ये जो character थे जो थे उनका कहना था कि हम पस्मिश सिच्छा के द्वारा ही हमारे ज्ञान की जो अंधिकार है अंधेरा है वो हम दूर कर सकते हैं तो इस टाइप की जो बात है वो राजा राम मोहन राई ने किया था ठीक है कि पस्मिश सिच्छा पर उन्होंने बल दिया था ठीक है तो ये आपको ध्यान में रखना है तो हो सकता आपके एक्जाम में ये question पूछ लिया जाए नेक्स्ट वन ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे ये तो very important question है आज हम जितना भी question कर रहे ना ये काफी important question है तो ये सभी को याद में रखना है और जो आपको नहीं पता है आप copy में not on कर लिजे ये screenshot ले लिजे बच्छों लेकिन बात में copy में not on जरूर कर लिजेगा ठीक है तो ब्रह्म समाज की जो संस्थापक है वो कौन है तो वो है आपके राजा राम मोहन राय ठीक है तो यहाँ पर ये आपका correct answer होगा और इसकी अस्थापना मुलता ब्रह्म समभा के रूप में 1882 में हुई थी पहले जो थी ब्रह्म क्या थी ब्रह्म सभा जिसकी अस्थापना 1828 में हुई थी ठीक है और राजा राम मोहन राय नहीं किया था ओके नेक्स्ट वन मतलब पहले ब्रह्म सभा फिब ब्रह्म समाज हो गया था वो राम किस्ट मिसन का गठन किस ने किया था पहले यह जो मिशन था यह राम किस्ट प्रह्म हन्स के नाम पर रखा गया था ठीक है तो यह किस ने किया था तो यह स्वामी द्यानन स्वामी विवेकानन ने किया था क्योंकि स्वामी विवेकानन के ही गुरू थे राम किस्ट प्रह्म हन्स ठीक है तो यह आपको ध्यान में रखना है और अगर हम बात करें तो यह कब किये थे तो रामкивist mission के अस्थापना 1897 में श्वामी विवेकानन ने किया था ठीक है ये आपको ध्यान में रखना है और राम किस्ट मिशन जो है वो कलकता के वेलोर एवां अलमोरा के मायवती नामक अस्थानों पर इसका मुख्याले खुला गया तो वेसिकली आपको याद रखना है कि इसके मुख्याले कलकता में है ठीक है और मिशन का नामकरन राम किस्ट परमहंस के नाम पर हुआ था जो स्वामी विवेकानन के कौन थे गुरू थे ठीक है चलिए नेक्स्ट वन वेलूर मट कहा पर स्थीत है वेलूर मट ये काफी इंपोर्टेंट है तो जल्दी से पताईए इसका अंसर क्या होगा मैं वेट कर रही हूँ कि सभी को अंसर करना है जो भी स्टुएंट हमारे साथ जुड़ चुके हैं तो जब सभी को अंसर करना है ठीक है विदाउट ये हेजिटेशन के गलत हो जाएगा तो क्या होगा ठीक है एसा नहीं को सोचना है सभी को अंसर करना है तो अगर हम वेलूर मट के बारे में बात करेंगे कि वेलूर मट कहां पर है बच्चों तो ये आपका है पश्रीम मंगाल में पश्रीम मंगाल में वेलूर मट है ठीक है हुगली नदी के पस्मी टट पर इस्तित है बैलूर मट और यहीं पर क्या है राम किष्ण का मुख्यालय भी है ठीक है नेक्स्ट वन 1893 में बिश्व की धर्म संगिय संसद में भारत का परति नहित्व किस ने किया था तो यह आपको बताना है क्या होगा बिश्व धर्म संगियलन जो हुआ था 1893 में सिकागो में हुआ था यह तो इसका नेट्यूर्थ भारत की तरप से किस ने किया था यह काफी पुराना गटना है यह बच्चों से सभी सुनते आ रहे हैं कि ऐसा समविवेकर ने किया था तो 1893 में जो सिकागो में हुआ था बिश प्रशिज भासन दिया था ठीक है तो यह आपको किस ने दिया था स्वामी विवेका नन्ने उस टाइम यह कितने साल के थे तीस साल के थे ठीक है नेंग्सट वन निम्लिखित मेंसे किस ने हिंदू धर्म के कई अनस्थानों के खिलाब प्रचार किया था? जैसे की मुर्टी पूजा, जर्म से जाती, पसु बली और वेदों को पढ़ने के लिए महलाओं पर परतिवन्थ तो बताना है कि किस ने इसके खिलाब प्रचार प्रशार किया था सभी को अंसर बताना है विचो वीडियो क्लास अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए यहाँ पर बहुत इंपोर्टेंट क्वेसन है सारे के सारे तो अच्छे से पढ़िएगा हो सकता है यहाँ से प्रश्न पूछे जाएं ठीक है तो तो आरे शमाज की अस्थापना 1875 में बंबई में आरे शमाज की अस्थापना हो रही है ठीक है यह आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है और इसका उदेश से क्या था कि व्यादिक धर्म के सुध रूप से पुना अस्थापना करना ठीक है इनका कहना था कि व्यादिक धर्म को फिर से लाया जाए फिर से इसको अस्थापना की जाए और वेदो की और चलो का नारा जो है इनके द्वारा ही दिया गया थ था क्या वेदो की और लोटो वेदो की और चलो या फिर लोटो तो यह नारा जो है कि श्वामी द्यानर सर्षवती के द्वारा ही दिया गया था और इसने इन्होंने मुर्ति-पुजा बहु देववाद अवतारवाद पसुबली तंत्रमंद जूठे कर्म-कांड जैसी जो को स्थिति थी उसका विरोध कर रहे थे इसके विरोधी थे स्वामी द्यानर सर्षवती ठीक है तो यह क्वेशन आपसे यहां से बन सकता है कि वेदो की और लोटो या चलो का नारा किन के द्वारा दिया गया तो यह स्वामी द्यानर के द्वारा दिया गया और आरे श्वाज क्या स्थापना किस ने किय थी तो स्वामी द्यानें सोच्रती ने की थी 1875 में की थी बंबई में तो यह आपको यहां पर धिहान में रखना है ठीक है next one 1884 में डेकन एजुकेशन सुसाइटी की स्थापना पूने में किसके द्वारा की गई थी डेकन एजुकेशन सुसाइटी की स्थापना किन के द्वारा किया गया तो जल्दी से बताएए इस का अंसर क्या होगा तो डेकन एजुकेशनल सोसाइटी की अस्थापना जो है ये किस ने किया था बच्चों तो ये विश्णु सास्त्री चिपलून कर और बाल गंगा धरती लग के द्वारा किया गया था तो 1880 में 1880 में 1880 में डेकन एजुकेशन सोसाइटी की अस्थापना नियू इंगलिस स्कूल के प्रारम से ही इसकी अस्थापना हो चुगी थी लेकिन आपचारिक रूप से ये 1884 में ये शुरू की गई ठीक है तो ये आपको ध्यान में रखना है तो इससे जुड़ेवे बै स्कूल जब सुरू हुआ था तो हो सकता है यहां से प्रस्टम बन जाए बच्चो ठीक है नियू इंगलिस स्कूल तो नियू इंगलिस स्कूल की अस्थापना 1880 में हुई थी तभी से इसकी नियू रख दी गई थी डेकन एजुकेशन सोसाइटी की लेकिन आपचारिक टू NAM JOSI M B B NAM JOSI तो दो वैक्ति तो अपने क्वैसन में देख लिया और तीसरे जो वैक्ति थे वो थे NB NAMJOSI यह आपको ध्यान में रखना है नेक्श्ट वन आत्म सम्मान का अवियान एक ऐसा अवियान है जिसका लच्च ऐसा समाज늘 निर्मित करना है जहां पिछड़ी जातियों को भी शमान मानुव अधिकार प्राप्त हो इसकी सुर्वात किस ने की थी तो यह आत्म शमान आंदोलन जो है आत्म शमान अवियान यह ऐसा अवियान था जिसके तहत 1923 में उन्होंने वाइकोम मंदिरों में वाइकोम जो मंदिर हैं वहां पर हरिजनों के परवेश को लेकर यह आंदोलन चराय गया था क्योंकि वहां पर हरिजनों के परवेश पर पावंदिया थी तो उस पावंदिया को हटाने के लिए यह अवियान जो है वो शुरू किया गया था और यह ईवी राम स्वामी के द्वारा यह शुरू किया गया था इनका जनम 1879 में हुआ था और इसने प्रारम में कॉंग्रे अभियान किन के द्वारा शुरू किया गया तो यह ईवी राम स्वामी के द्वारा शुरू किया गया क्यों शुरू किया गया क्योंकि वाइको मंदिर में परवेश को लेकर हरिजनों के परवेश को लेकर शुरू किया गया एक अभियान था ओके बच्चों चले नेक्स्ट रविंद्र नाट टेगोर को गुरुदेव की उपाधी किस ने दी थी ये तो काफी important question है very important question पूछा जाता है ये exam में आपके तो जल्दी से पताईए क्या होगा तो यहाँ पर आपका correct answer होगा सभी को answer करना है ठीक है कुछ questions है होते हैं जो मैं expect कर सकती हूँ कि सारे रविंद्र गांधि को महतमा की उपाधी रविंद्र टेगोर ने दिया था मतलब यह लोग hair figure कि उपादी मतलब एक दूसरे को इन्होंने उपादियां दी तो गुरुदेव की उपादी रविनार टैगॉर को महात्मा गांदिय ने दी और महात्मा की उपादी रवीनार टैगॉर ने दिया था ठीक है तो यह चीज़ आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट किस व्यक्ति को सामनेता गुरुदेव नाम से जाना जाता था यह तो पता ही है सब को अभी हमने देखा तो यहां पर करेक्ट आंसर होगा रविंद रनार्ण टेगोर रविंद टेगोर यहां पर सही आंसर हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट One एक बार यादक खिए गुरूर रविनाथ टेगोर जो ते 1901 में ने सांती निकेतन में आध प्रारम किय और यह विष्व विष्व में 202 विख्व हम बाद में यह विष्व विष्व विड्याले में भी परवर्थित हो गया तो शांती निकेतन की सापना 1901 में इन्ही के गुर्वा नाट्यगोर के दौरा ही शुरू क्या गया और बाद में बिस्व विद्याले भी बना जो BEN 20% अस्तर पर विख्यात हुआ और इनकी जो पुस्तक है गीतों की पुस्ती का 1913 में उनकी गीतों की पुस्ती का जो होथि गीतां जली को सहित्त के लिए नौवेल पुरुषकार मिला, तो 1913 में जो पुस्तक इनके द्वारा लिखी गई, गितानजली, ये गीतों की पुस्तक थी, और साहित के लिए इनने क्या मिला, नौवेल पुरुषकार मिला, ठीके बच्चों तो ये आपको ध्यान में रखना है, तो गितानजली किनके द्व पुन भूमिका निभाई, और उन्हें भारत की कोकिला के नाम से भी कहा जाता है, नाइटेंगल ओफ इंडिया, तो नाइटेंगल ओफ इंडिया के बारे में अगर हम देखेंगे, तो ये तो बच्चपन से हम लोग जीके के बुक में पढ़ते हैं, कि नाइटेंगल ओफ इंडिया किसे एक आज आता है, तो ये आपका सरोजनी नाइटेंडू हो जाएगा, सरोजनी नाइटेंडू जो थी वो एक कवित्री थी, राष्टवादी नेत्री थी, और उन्हेंने 40 अधिवेशन जो कानपूर में हुआ था, 1925 में जो कानपूर में अधिवेशन हुआ कानपूर में कॉंग्रेश अधिवेशन जो हुआ था, वहाँ पे इनुने अधिचिता की थी, और ऐसा करने वालो भारती महिला पहली थी, अगर महिला के बारे मात करेंगे तो वो तो एनिवेशन है, लेकिन भारती महिला के बारे मात करेंगे बच्चों, तो वो आपका हो सरोजनी 9, ē ठीक है? चली, नेक्स्ट वन, फ्रंटियर गांधी के नाम थे किसी बूलाय जाता है? फ्रंटियर गांधी कोई सीमांध गांधी के नाम से बोला जाता है, इसमें correct answer होगा, खान अफ दॉला, गफर खान, ठीक है बझ्चों, चली, नाक्स्ट वैक्ति को बाठस अंसर आपको किया जाएगा as soon as possible आपको answer relevant question का answer किया जाएगा तो यहाँ पर आपका हो जाएगा correct answer Florence sorry किस व्यक्ति को पास्ता खान तो यहाँ पर खान अब्दुल्ला गफरकां C is the correct answer ठीक है C आपका बिल्कुल correct answer हो जाएगा next lady with the lab के नाम से किसे जाना जाता है तो lady with the lab के न के नाम से दीपक वाली महिला the lady with the lamp मतलब दीपक वाली महिला तो यह flourish night angle को जाना जाता है इस नाम से next ऐसे जियो जैसे कि यह आपका आखरी दिनों ऐसा सीखो कि आप हमेशा जिवित रहेंगे या सब्दे किसके द्वारा कहे गए तो यहाँ पर correct answer हो जाएगा महत्मा पलो तो यह आपका महत्मा गांधी के द्वारा ऐसा कहा गया था सहिस्टनूता के अव्यास में उसका दुस्मन ही उसका सबसे अच्छा सिच्छक होता है in practice of tolerance once animals the best teacher यह सब्द किस ने कहा था तो या दर्कनत तीबती धर्म गुरु जो थे दलाई लामा क्या थे तीबती धर्म गुरु दलाई लामा थे जिनके द्वारा इन्हीं के द्वारा ये चीज़ कहा गया था भारत का राष्टी प्रतिग्या के रचेता कौन है ये तो काफी important question है सभी को असका अंसर बताना है कि क्या होगा भारत की राष्टी प्रतिग्या के रचेता कौन है तो यहाँ पे आपका पीडिमारी वेंकट सुबाराव होगा तो सुबार और द्वारत तेलगू भासा में रचा गया था 1962 में 1962 में रचा गया था और ये तेलगू भासा में रचा गया था नेक्स्ट निम्लिकित में से अनुसरन किये जाने वाले धर्म एवं पत्री का पुस्तक की कौन सी जोड़ी जो है यह असंगत है तो बच्चों कुरान इसलाम से समंदे गुरू गुरन साहिप सीख धर्म से समंदे लेकिन यहाँ पे जो जैन धर्म से समंदित उपनिशद है यह जैन धर्म से ना समंदित होते वे जो उपनिशद है वो किस धर्म से समंदित है तो यह समंदित है वैदिक धर्म से ठीक है यह आपको समझना है तो उपनिशद वैदिक धर्म से समंदित है ना कि जैन धर्म से तो सी इस दा करेक्ट आंसर नेक्स्ट मनुस्मिर्थी का अ इस अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजए और वीडियो को लाई कीज़े और शेयर के जितना हो सके ठीक है है तो तो मनुस्मर्ति का अंग्रेजी का नुवाद कई बार हो चुका था तो ये किय गया था किसके द्वारा तो ये किया गया बी-burgh और वूलर के द्वारा नेक्स्ट हिंद स्वाराज के लेखा कौन है हिंद स्वाराज के लेखा कौन थे सभी को बताना इसका अंसर क्या होगा तो जब जो महत्मा गांधी थे वो इंगिलैंड से दच्छिन अफ्रीका आ रहे थे इंगलैंड से दच्छिन अफ्रीका तभी उन प्रचिन अफ्रीका तभी उन्होंने हिंद स्वाराज लिखा था ठीक है यह आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट भारती सुतंतर संग्राम में साहिता है तुन निम्लिखित में से कौन से संगठन की अस्थापना भारत के बाहर नहीं की गई तो यहां पर आपको ध्यान में से रखना है जो करेक्ट आंसर होगा वह आपका सी हिंदुस्तान समाजवादी गंतनत्र संस्था सी इसता करेक्ट आंसर नेक्स्ट निम्लिकित में से एक व्यक्ति व्रिटिसों द्वारा फासी पर चढ़ाय गया सुतंतर संग्राम करांतिकारी नहीं है तो यहां पर बताना है जैसे कि 23 मार्च 1931 में भारत के इन सपूतों को फासी के सजा सुनाए गई ठीक है और इन्वे से जिसे भगत सिंग राजगुडू और सुख देव उनको फासी दी गई वैसे तो यह घोसना हुई थी अक्टूबर 1930 में लेकिन फासी दे दी गई 23 मार्च 1931 में तो इन ती मुटवेर में इनको गोली मार दिया गया था इलावाद के अल्फेट पार्क में ठीक है नेक्स्ट हिंदुस्तान हाँ तो चंसेकर अजाज होते इलावाद के अल्फेट पार्क में वो मुटवेर में खुद को अपने आपको ही गोली मार लिये थे ठीक है यह चीज आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट वट हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिभबलिकन सोचलिशं के सथापना किसके द्वारा की गई थी यह आपको ध्यान में रखना है यह आपका होगा भागत सिंग यहाप पर करेक्ड ऐंसर होगा चलिए तो यहाप आपका ठीक है तो आपको याद रखना है दो बुझे मैस की क्लास से साने वाली है ये मत भूलिएगा ठीक है तो चलिए अपने नेक्स क्लास में मिलते हैं तब तक के लिए वन दे मातरम